Hello everyone, myself Abhishek Singh और आज हम लोग Fisheries का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। हम लोगों ने ऑलरेडी ये देखा कि IBPS AFO की अगर हम स्पेशली बात करें तो आजकल इसमें Fisheries के काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं। जैसे हमने भी IBPS AFO के पिछले पाँच साल के जो भी Fisheries के क्वेश्चन पूछे गए सारे के सारे डिस्कस किए थे और उसमें हमने ये भी देखा था कि लास्ट के दो साल में Fisheries में चार से लेके पाँच क्वेश्चन तक पूछे गए हैं। तो अब ये एक ऐसा टॉपिक हो चुका है जिसको कोई स्टूडेंट मिस नहीं कर सकता, क्योंकि ये भी रैंक डिटरमाइन करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो आज हम लोग Fisheries का ही एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है क्या, Wetlands। तो इसमें हम लोग टाइप ऑफ Wetlands भी देखेंगे, जैसे ऑक्सबो लेक है, टेक्टोनिक डिप्रेशन है, स्वैम्प्स, मार्शेज। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है हमें बेसिक इनके बारे में पता होना चाहिए। तो जैसे हम Wetlands की अगर हम बात करें तो Wetlands कुछ नहीं है, जैसे इसके नाम में है Wetlands। कोई एक पर्टिकुलर एरिया अगर पानी से काफ़ी टाइम के लिए भरा हुआ है, साल भर के लिए भरा हुआ है या फिर कुछ मंथ्स के लिए भी भरा हुआ है, ठीक है, कि वहाँ पे ड्राई, ड्राई कंडीशन हुई तो वहाँ पे सूख गया, फिर बाद में बारिश हुई तो फिर से फिल हो गया। तो यहाँ पे वाटर फिल रहने की वजह से एक थोड़ा सा अलग इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया, थोड़ा सा एक अलग इकोसिस्टम सा बनने लगा, इसलिए हमने इसका एक अलग ही नाम दे दिया क्या, वेटलैंड। अब देखो वेटलैंड से एक इंपॉर्टेंट चीज़ बनती है क्या, रामसर कन्वेंशन। अगर हम Wetlands के बारे में पढ़ रहे हैं तो रामसर कन्वेंशन के बारे में पता होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। रामसर कन्वेंशन क्या था, एक इंटरनेशनल इन्वायरमेंटल ट्रीटी, ठीक है, इंटरनेशनल इन्वायरमेंटल ट्रीटी कुछ नहीं है। रामसर एक जगह का नाम है ईरान में, रामसर एक जगह का नाम है ईरान में, जहां सेकेंड फरवरी 1971 को रामसर कन्वेंशन साइन हुआ था। एक ट्रीटी साइन हुई थी, मतलब बहुत सारे देशों ने मिलकर यहाँ पे एक ट्रीटी में साइन किया था कि Wetlands का क्या करना है, हमें Wetlands का कंजर्व करना है। जो Wetlands खत्म होते जा रहे हैं हमें उन्हें कंजर्व करना है, और साथ में वेटलैंड का जो रिसोर्सेज है उसको किस तरीके से और बेटर यूटिलाइज किया जा सकता है। तो इसके लिए क्या साइन हुआ है, रामसर कन्वेंशन। कई सारी कंट्रीज ने इसको साइन किया था। रामसर ईरान में इसको साइन किया गया, तो इसलिए इसका नाम क्या है, रामसर कन्वेंशन। तो एक तो ये चीज़ बनी। दूसरा, इंडिया में रामसर साइट्स कितनी है। देखो रामसर साइट्स क्या हुआ, जब हम Wetlands की बात कर रहे हैं तो कहने के लिए तो Wetlands बहुत सारे हो गए, है ना, जहाँ भी वाटर काफ़ी टाइम के लिए भरा है Wetlands हम कह दे रहे हैं। Wetlands बहुत सारे हैं, बट कुछ ऐसे Wetlands हैं जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो उन्हीं Wetlands को क्या कह दिया गया, रामसर साइट्स, ठीक है। इसी कन्वेंशन में डिसाइड किया गया कि आपका जो वेटलैंड है अगर वो ऐसी ऐसी कंडीशंस फुलफिल कर रहा है तो उसको हम कह देंगे क्या, रामसर साइट्स। तो ये आ, क्या है, रामसर साइट्स Wetlands ही हैं जिनका कुछ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस रहेगा। इंडिया में कितने आपके रामसर साइट्स, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इंडिया में 75।
जो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस था इंडिया का, उससे जस्ट पहले इसके लगभग ग्यारह, ग्यारह वेटलैंड्स कम थे। 75 इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेट करने के लिए 11 नए रामसर साइट्स इंडिया में ऐड किए गए और total number of Ramsar sites जो अभी हैं वो कितनी है, 75 है। इसके बाद जो चीज़ हमने अभी डिस्कस की वहाँ यहाँ पे वही उसी के बारे में थोड़ा सा लिखा हुआ है। अब रामसर साइट्स के बारे में बस एक चीज़ और है कि जो यहाँ पे वेटलैंड्स डे, ठीक है, यहाँ पे जो वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है वो कब कब सेलिब्रेट किया जाता है, सेकेंड फरवरी। क्यों? क्योंकि सेकेंड फरवरी 1971 को ही रामसर कन्वेंशन साइन हुआ था, ठीक है। और देखो करंट अफेयर से भी अगर बाई चांस क्वेश्चन यहाँ से बनता है तो सिंपल सा अगर एक क्वेश्चन बना तो थीम से रिगार्डिंग पूछ सकता है कि 2023 में वर्ल्ड वेटलैंड डे, डे की थीम क्या थी, वेटलैंड रिस्टोरेशन। और जो अभी आने वाला है, जो 2024 में 2 फरवरी को वेटलैंड डे सेलिब्रेट किया जाएगा, उसकी थीम है वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग, ठीक है। तो वेटलैंड्स के बारे में आपको थोड़ा बहुत इतना ध्यान रखना है। एक पॉइंट और ऐड किया हुआ है कि सुंदरबन जो है ना, वेस्ट बंगाल में जो सुंदरबन हैं, जहाँ आपको थोड़ा मैंग्रोव्स वगैरह भी देखने को मिलते हैं, एस्टुराइन कंडीशन है, थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आगे क्या होता है, तो वो आपकी इंडिया में क्या है, लार्जेस्ट रामसर साइट है, ठीक है। खैर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ऊपर के जो आपके सारे पॉइंट्स हैं थोड़ा इंपॉर्टेंट है। फ्लड प्लेन वेटलैंड्स, ठीक है। अभी हम लोग आज जो डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट, वो हम लोग फ्लड प्लेन वेटलैंड्स की ही बात करेंगे, ठीक है। कुछ यहाँ पे डेटा दिया हुआ है। देखो फ्लड प्लेन वेटलैंड्स, आप थोड़ा सा अगर आइडिया लगाओ कि फ्लड प्लेन है ना, मतलब क्या है कि रिवर वगैरह फ्लो हो रही है, फ्लड प्लेन मतलब कि फ्लडिंग हो गई, वहाँ पे क्या हुआ, पानी भर गया, उसी से आपका क्या हुआ, काफ़ी टाइम के लिए वहाँ पे वाटर डिपॉजिट है। जैसे हम लोग आगे समझने, आ, समझते हुए चलेंगे इसके अलग अलग टाइप्स, वहाँ से हमको ये कॉन्सेप्ट और ईजिली क्लियर होते हुए चलेगा कि आखिर ये फ्लड प्लेन वेटलैंड्स हैं क्या, ठीक है। वहीं से हम लोग इसको समझते हुए चलेंगे। Classification of flood plain wetlands, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ऑक्सबो लेक्स, ठीक है। ऑक्सबो लेक हम बात किस चीज़ की कर रहे हैं आज, हम बात करेंगे फ्लड प्लेन वेटलैंड्स, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या है, रिवर फ्लो हो रही है, तो फ्लडिंग की वजह से ही कुछ ना कुछ फ्लडिंग का रोल इसमें रहेगा, उस वजह से जो वेटलैंड्स बने उसको हम क्या कह दे रहे हैं, फ्लड प्लेन वेटलैंड्स। तो वहीं पे लिखा था कि वाटर का फ्लक्चुएशन ज़्यादा है, क्योंकि वही चीज़ है कि कभी फ्लडिंग हो रही है कभी नहीं हो रही है, तो वाटर थोड़ा सा इसमें चेंजेस ज़्यादा रहेंगे। मेन चीज़ जो हमें याद रखनी है वो हमें ध्यान में रखना है कि आखिर ऑक्सबो लेक्स क्या होता है, ठीक है। ऑक्सबो लेक देखो क्या है कि मानो कि कोई रिवर है जो इस तरीके से फ्लो हो रही है, ठीक है, ये कोई एक रिवर है जो इस तरीके से फ्लो कर रही है।
अब क्या होता है कि रिवर ने एक धीरे धीरे नया पाथ बना लिया। अब हो सकता है कि यहाँ पे थोड़ा सा रिवर बीच में सूख गई तो उस वजह से वो एक दूसरा डायरेक्शन फ्लो करने लगी लगी जब बाद में वापस से वहाँ पे पानी आया, ठीक है। या हो सकता है कि फ्लडिंग बहुत ज़्यादा हुई जिस वजह से रिवर क्या हुई, बाद में जब फ्लडिंग गई तो रिवर का पाथ थोड़ा सा चेंज हो गया। तो कोई भी रीज़न हो सकता है जिस वजह से रिवर जो पहले फ्लो कर रही थी अब उसने क्या किया, ये जो रिवर फ्लो कर रही थी अब उसने क्या किया, अपना पाथ थोड़ा सा चेंज कर दिया, ठीक है। रिवर ने क्या किया, अपना पाथ थोड़ा सा चेंज कर दिया, ठीक। ये जो फ्लो कर रही थी अब उसकी जगह वो इस तरीके से फ्लो करने लगी, ठीक। यहाँ से थोड़ा सा क्या हो गया, डिटैच हो गई। अब इसने अपना रास्ता चेंज कर लिया और जो ये पार्ट अब डिस्कनेक्ट हो गया इस रिवर से, होने के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा कनेक्ट भी रहे, जब यहाँ पे वापस से फ्लडिंग होगी थोड़ा बहुत वाटर वापस इसमें भर जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वाटर अभी भी भरा हुआ है, जो पहले की रिवर थी है उसका जो वाटर रह गया है, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, ऑक्सबो लेक्स। बहुत इंपॉर्टेंट है ऑक्सबो लेक्स। इसका जनरली जो शेप होता है यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। देखो पहली चीज लिखी है, oxbow lakes are cut off river meanders. इसका मतलब कुछ नहीं है, मेंडर्स का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो एक कर्वी पाथ फ्लो करती है उसी को कह दिया जाता है मेंडर्स, ठीक है। Generally formed as a river cuts through a meander neck to shorten its course, ठीक है। इसने क्या किया, अपना रास्ते को थोड़ा शॉर्ट बनाने के लिए डायरेक्शन रिवर ने चेंज कर लिया। इसी को हमने बोला ऑक्सबो लेक। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो हम यहाँ पे इसके शेप की बात करेंगे, ठीक। या तो क्रिसेंट शेप हाफ मून जैसा दिख रहा है, उसी को हमने कहा क्या, क्रिसेंट शेप का दिख सकता है। हॉर्स शू शेप्ड भी इसी तरीके का होता है, और सरपेंटाइन मतलब स्नेक जैसा भी इसमें शेप दिख सकता है। तो ये शेप के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का एक बार एग्जाम हुआ था तो वहाँ पे ऑक्सबो लेक्स के रिगार्डिंग ही पूछा गया था और ऑक्सबो लेक के शेप से रिगार्डिंग वहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो फिर एक दो लाइन और लिखी हुई है कि देखो अब क्या हुआ कि वो पहले एक्चुअल में रिवर थी, बट रिवर अगर अब कट ऑफ हो चुकी है, यहाँ से रिवर थोड़ा सा कट ऑफ हो गई है, तो अब यहाँ पे वाटर क्या हो गया, स्टेगनेंट हो गया, वाटर यहाँ पे रुका रहेगा, ठीक। वाटर अगर यहाँ पे रुका हुआ है तो धीरे धीरे यहाँ पे सिल्टेशन होगा, मतलब सिल्ट वगैरह सॉइल वगैरह थोड़ी थोड़ी डिपॉजिट होने लगेगी, और जैसे धीरे धीरे सॉइल डिपॉजिट होगी तो यहाँ पे पानी क्या होता जाएगा, पानी का लेवल कम होता जाएगा, क्योंकि नीचे क्या हो रहा है, बार बार आपका नीचे बार बार सॉइल डिपॉजिट होता जा रहा है, ठीक है। तो उसी चीज़ को बोला है, उसी चीज़ को बोलते हैं क्या, सिल्टेशन। इसी वजह से ये रिवर वाली कंडीशन की जगह अब लेकेस्ट्राइन कंडीशन में आने लगी। लेकेस्ट्राइन कुछ नहीं है, जैसे लेक्स होती हैं, ठीक है, लेक्स में जनरली जो सेडिमेंट्स डिपॉजिट होते रहते हैं बार बार, उसी को हम कहते हैं लेकेस्ट्राइन। तो ये आपकी जो कंडीशन है अब थोड़ा लेक जैसे यहाँ पे बनने लगा है वाटर के रुकने की वजह से, तो ये वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है।
ठीक है, एग्जाम्पल ये बिहार वेस्ट बंगाल वगैरह में आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, बट इसका हाईएस्ट एरिया कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सरपेंटाइन हो गया ना, ये इस तरीके से फ्लो कर रही है। यहाँ पे जो रिवर कट ऑफ हुई है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि रिवर का पहले ये वाला पाथ था, अब रिवर ने क्या किया है, उस फ्लडिंग वगैरह हुई होगी तो यहाँ से बाई चांस वो यहाँ पे ज्वाइन हो गया और बाद में वो इसी पाथ से फ्लो करने लगी और ये वाला पार्ट क्या हो गया, डिटैच हो गया। उसी को हमने बोला क्या, ऑक्सबो लेक्स। ठीक है, तो यही होता है आपका ऑक्सबो लेक। काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, एक ही दो पॉइंट आपको याद रखने हैं कि ऑक्सबो लेक होता क्या है, दूसरा उसका शेप क्या है, और यूपी में हो गया इसका हाईएस्ट एरिया। दूसरा है टेक्टोनिक डिप्रेशन। ठीक है, टेक्टोनिक डिप्रेशन भी सिंपल है। टेक्टोनिक प्लेट्स है ना, जब हम बात करते हैं जैसे अर्थक्वेक वगैरह है तो हम कहते हैं कि टेक्टोनिक प्लेट्स अर्थ के नीचे हैं, वो थोड़ा सा मूवमेंट हो गया उनका, तो उस वजह से क्या हो गया, अर्थक्वेक आ गया। तो क्या हो सकता है कि कुछ जगह पे टेक्टोनिक प्लेट्स क्या है, थोड़ा सा नीचे की तरफ धंस गई, तो उस वजह से क्या हो गया, एक पर्टिकुलर एरिया थोड़ा सा नीचे की तरफ चला गया। ठीक है, ऐसी टेक्टोनिक प्लेट्स अर्थ के नीचे लगी हुई हैं। अब एक प्लेट थोड़ी सी मूव कर गई तो हल्का सा उस वजह से क्या हो गया, एक डिप्रेशन सा हो गया। अब यहाँ पे अगर डिप्रेशन है, ठीक है, तो हो सकता है कि कोई आसपास रिवर हो, फ्लडिंग वगैरह हो जाए, उससे यहाँ पे पानी भर जाए, या फिर हो सकता है नॉर्मल रेनफॉल से ही यहाँ पे डायरेक्ट वाटर भर सकता है। ठीक है, और हो सकता है कि यहाँ पे ग्राउंड वाटर ही क्या है, थोड़ा सा हाई है, तो ग्राउंड वाटर भी यहाँ पे वाटर को फिल कर सकता है। कोई भी रीजन हो सकता है कि यहाँ पे एक डिप्रेशन क्रिएट हो चुका है, अब यहाँ पे क्या हो सकता है, वाटर कहीं से भी फिल हो सकता है। तो इसी को हमने बोला क्या, टेक्टोनिक डिप्रेशन। तो वही चीज़ है, either shallow depression form by tectonic activity और by dead river beds generally connected to the principal river. कुछ नहीं है, डेड रिवर बेड्स, जो रिवर मतलब पहले थी अब क्या हो चुकी है, सूख चुकी है और उसके अगल बगल अभी भी रिवर फ्लो कर रही है, वहीं से थोड़ा बहुत वाटर यहाँ पे आके भर जाता है। ठीक है, तो टेक्टोनिक डिप्रेशन यही चीज़ है और कुछ नहीं है। शैलो होगी, इरेगुलर होगी शेप में, ठीक है, बट इनकी प्रोडक्टिविटी थोड़ा सा हाई होगी। टेक्टोनिक प्लेट्स ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे कुछ नहीं है, ये डिप्रेशन से जो बन चुके हैं ना, ये यहाँ पे वाटर भर गया, यही है क्या, टेक्टोनिक डिप्रेशन। अब हम बात करेंगे रिवर पूल इकोसिस्टम, यह भी काफ़ी सिंपल चीज़ है। देखो रिवर पूल इकोसिस्टम क्या है, कई जगह आपने देखा होगा कि क्या हो रहा है, रिवर फ्लो कर रही है, ठीक है, स्पेशली जब मानसून है, रेनफॉल ज़्यादा हो रही है तो रिवर काफ़ी ज़्यादा फ्लो कर रही है। अब जब समर आएगा, ड्राई कंडीशंस होगी तो रिवर सूखने लगेगी, ठीक है, यहाँ पे बढ़िया तरीके से रिवर फ्लो कर रही थी, अब क्या हो गया, ड्राई कंडीशन आई, अब रिवर सूखने लगी, कुछ कुछ एरिया रहेगा जो थोड़ा सा क्या है अंदर की तरफ है, थोड़ा सा डिप्रेस्ड है, वहाँ पे थोड़ा बहुत वाटर रह जाएगा, ठीक है, कुछ कुछ एरिया ऐसा रहेगा, बाकी जगह क्या होगी, रिवर सूख जाएगी। उसी को हमने बोला क्या, रिवर पूल इकोसिस्टम, इसी को हमने बोला। अब यहाँ पे देखो वैसे कुछ फिशेज वगैरह भी ट्रैप रहेंगी, तो यहाँ पे Fisheries में भी इसको यूज करा जाता है, ठीक है, रिवर पूल इकोसिस्टम है, तो इसी को हमने बोल दिया क्या, रिवर पूल इकोसिस्टम।
ठीक है, ये बात हो गई यहाँ पे। सीजनल इन नेचर है ना, क्योंकि अब क्या हो गया, ड्राई कंडीशन में ये आ, कुछ कुछ जगह पे वाटर रिवर में क्या है, इकट्ठा है, बट अगर वापस से रेनफॉल आएगी तो रिवर तो अपनी फिर से क्या होगी, फुल फ्लो में फ्लो होने लगेगी और फिर ये रिवर पुल, रिवर जो पूल बना है ये क्या होगा, गायब हो जाएगा। तो वही लिखा हुआ है, it is seasonal in nature. ये लाइन इसमें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है जो हमको ध्यान रखनी है। अब हम बात करेंगे स्वैम्प्स या फिर दल दलदल की, ठीक है। स्वैम्प जो जिसको हम लोग दलदल भी कहते हैं उसकी अभी बात करेंगे। और स्वैम्प और मार्सेज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। देखो स्वैम्प्स क्या है, स्वैम्प थोड़ा सा आपके क्या होते हैं, डिग्रेडेड इकोसिस्टम होते हैं। मतलब यहाँ पे एक तो यूट्रोफिकेशन बहुत ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। मतलब आप मान लो यहाँ पे बड़े बड़े ट्रीज हैं, वाटर लॉ कंडीशन है, यहाँ पे क्या होता है कि वाटर लॉ कंडीशन है, पानी भरा हुआ है, बाहर से यहाँ पे कई सारे न्यूट्रिएंट्स मिनरल्स वगैरह भी आ चुके हैं, जिसकी वजह से यूट्रोफिकेशन आई थिंक सबको पता होगा कि एल्गी वगैरह ग्रो कर जाती है, जिस वजह से क्या होने लगता है यहाँ पे ऑक्सीजन वगैरह डिप्लीट होने लगता है, ठीक है। तो एल्गी वगैरह ग्रो ग्रो कर जाती है, यूट्रोफिकेशन जो नॉर्मल हम बात करते हैं वही चीज़ होती है स्वैम्प्स में। तो इस वजह से यहाँ पे आ, क्या होता है, जो ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होगा, क्योंकि देखो यहाँ पे ट्रीज वगैरह भी हैं, ठीक है, फिशेज वगैरह भी होंगी, तो यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर भी ठीक ठाक प्रेजेंट होगा। ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज तब होगा जब वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, तभी उसका डिकम्पोजिशन होगा। वाटर लॉग कंडीशन में ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज नहीं करता, ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है, ये एक जनरल बात है। तो इसमें भी क्या होगा, ऑर्गेनिक मैटर थोड़ा सा ज़्यादा होगा और उस वजह से कुछ टॉक्सिक गैसेज भी इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। मीथेन, एच टू एस, अमोनिया वगैरह ये सारी टॉक्सिक गैसेज हैं जो स्वैम्प या दलदल में देखने को मिलेंगी। आपको इसमें मेन चीज़ याद रखनी कि यहाँ पे एक यूट्रोफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है, दूसरा it is an ecologically damage ecosystem, ठीक है। अभी हम नेक्स्ट उसमें उसकी फ़ोटो देखेंगे और आपको बस एक फिश का एग्जांपल एटलीस्ट इसमें ज़रूर याद रखना है, वो फिश है कौन सी, कैट फिश, ठीक है। कैट फिश, कैट फिश में भी कौन सी, वलागो अट्टू फ्रेश वाटर कैट फिश जिसको कह दिया जाता है। तो कैट फिश अगर आपने कभी नेट जियो वगैरह या फिर किसी भी चैनल में देखा होगा तो ये कैट फिशेज वगैरह दलदल में ही ज़्यादा देखने को मिलती हैं। कुछ कैट फिश जो होती हैं वो काफ़ी लो ऑक्सीजन कंडीशन में भी रह सकती हैं कि वाटर कम होगा तब भी वो रह लेंगे। तो ये स्वैम्स है, ठीक है, ये क्या है, स्वैम्स है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि थोड़ा थोड़ा ग्रीनिश ग्रीनिश सा कलर दिख रहा है, क्योंकि क्या होने लगा है, यूट्रोफिकेशन होने लगा है। दूसरी चीज़ स्वैम्प में बड़े बड़े ट्रीज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसके अलावा हमने एक और बात करी है कैटफिश, ठीक है, क्या है, कैटफिश। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है कैटफिश, इसको fresh water tark fresh water shark भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये धीरे धीरे बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाती है, एक से लेकर दो मीटर तक ये ग्रो कर जाती है, ठीक है। तो ये फिर प्रीडेटरी फिश हो जाती है। दूसरी बड़ी दूसरी जो फिशेज हैं उनको क्या करेंगी, उन पे प्रीडेशन करेंगी, उन पे फीड करेंगी।
तो यह था स्वैम्प। अब हम बात करेंगे किसकी, मार्सेज की, है ना। यहाँ पे थोड़ा सा लिखा हुआ है स्वैम्प और मार्सेज का। एक और चीज़ ध्यान में रखनी है, देखो मार्सेज में एक चीज़ तो वाटर आपका जो है वाटर वहाँ पे ज़्यादा प्रेजेंट होगा, ज़्यादा सॉइल है वो वाटर से सेचुरेटेड होगा किसमें, मार्सेज में। दूसरी चीज़, आपको स्वैम्प में ट्रीज देखने को मिल रहे हैं, बट आपको मार्सेज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे आपको हर्ब्स, श्रब्स ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। इस टाइप के वुडी ट्रीज आपको जनरली मार्सेज में एब्सेंट मिलेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट में मार्सेज ही है। अच्छा, मार्सेज से पहले थोड़ा सा ये देख लेते हैं, ठीक है। तो ये कुछ नहीं है, यहाँ पे माउंटेन्स वगैरह हैं, लेक यहाँ से फ्लो हो रहा है, ठीक है, लेक फ्लो हो रहा है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि रिवर फ्लड प्लेन्स है ना, कि इसका पाथ पहले और कुछ था, अब बीच बीच में फ्लडिंग के टाइम पे क्या हो रहा है, फ्लडिंग के टाइम पे यहाँ पे पानी भर जा रहा है। तो ये कुछ खास नहीं है, बट ऑक्सबो लेक क्या है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि रिवर पहले इस तरीके से फ्लो हो रही थी, बाद में क्या हुआ, रिवर ने अपना पाथ थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, ठीक है, रिवर ने क्या किया, अपना पाथ थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, ठीक है, ठीक है ना, होता है कभी कभी ऐसा भी। ऑक्सबो लेक यहाँ पे क्या हो गया है, ये रिवर यहाँ से फ्लो हो रही थी, अब इसने अपना पाथ शॉर्ट कर दिया और जो यहाँ पे पानी भरा रह गया इसी को हमने कह दिया कि ऑक्सबो लेक, जिसका शेप क्या है, मून शेप की आपको दिखेगी या क्रिसेंट शेप बोल दिया। हमने कहा कि ये स्नेक जैसे, सर्पेंटाइन जैसे भी दिख सकती है या फिर हॉर्स शू शेप जैसे हमें ये दिख सकती है। दूसरा हमने मार्सेज की अभी हम बात कर लेते हैं, स्वैम्स की एक हमने बात और करी, ठीक है। स्वैम्स में क्या है, आपको वुडी ट्रीज देखने को मिल रहे हैं, है ना। यहाँ से आपका टेरे आपका जो टेरेस्ट्रियल है और जो आपका यहाँ पे एक्वेटिक सिस्टम है, दोनों थोड़ा सा क्या हो रहा है, थोड़ा सा मिक्सअप कर रहे हैं। मार्सेज में क्या है, मार्सेज में आपको थोड़ा और ज़्यादा वाटर देखने को मिलेगा। दूसरी चीज़ मार्सेज में आपको हर्ब्स एंड श्रब्स देखने को मिलेगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, एस्टुरीज या फिर एस्टुराइन क्या होता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे एस्टुराइन क्या होता है ये भी पूछता है, आपसे एस्टुराइन फिशेज वगैरह के बारे में भी थोड़ा बहुत पूछता है। तो एस्टुराइन क्या है, जहाँ पे रिवर है ओशियन को मीट कर रही है, ठीक है। मान लो जैसे ये रिवर आ रही है तो ये यहाँ पे ओशियन से मीट कर रही है फॉर एग्जाम्पल। तो रिवर में आपका क्या है, फ्रेश वाटर है ना, रिवर में जो भी है फ्रेश वाटर है। तो रिवर में जो भी फिशेज रहेंगी उसको हम क्या कह देंगे, फ्रेश वाटर फिशेज। ओशन में जो फिश होंगी उसको हम क्या बोलेंगे, मेराइन फिशेज, क्योंकि क्या है ओशन में सॉल्ट ज़्यादा है, उनको सॉल्ट वाटर में ज़्यादा चाहिए तभी वो सर्वाइव करेंगे मेराइन फिशेज, ठीक है। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे जहाँ पे रिवर ओशन से मीट कर रही है तो यहाँ पे आपका एकदम फ्रेश वाटर है, सॉल्ट कंटेंट बहुत ही कम रहेगा, और मेराइन में क्या है, सॉल्ट कंटेंट बहुत ही ज़्यादा रहेगा। और ये जो बीच का एरिया जहाँ पे मिक्सअप कर रहा है यहाँ पे सॉल्ट कंटेंट मॉडरेट कंडीशन में रहेगा, उसी को हम कहते हैं क्या, एस्टुराइन, ठीक है। और कुछ फिशेज ऐसे होंगी जो यहाँ पे आपको स्पेशली एस्टुराइन कंडीशन में ही देखने को मिलेगी। स्पेशली अगर हम बात करें तो हिल्सा एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है जो वेस्ट बंगाल की स्टेट फिश भी है, तो ये आपको जनरली एस्टुराइन कंडीशन में देखने को मिलती है, क्योंकि गंगा जो है वेस्ट बंगाल से ही तो ओशन में जा रही है और जहाँ पे वो, अ, ओशन से मी-, अ, मीट कर रही है वहीं पे एक एस्टुराइन कंडीशन जनरेट हो गई और वहीं पे आपको हिल्सा ज़्यादा देखने को मिलती है। मार्शेज की बात करें तो मार्शेज में, आ, ये मेन चीज़ है इसमें कि इसमें आपको जनरली श्रब्स वगैरह ज़्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। स्वैम्प और मार्शेज में मेन डिफरेंस क्या है आपको ये जानना है, ठीक है। बस एक वर्ड और होगा आई थिंक, ठीक है, ये हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। ये, आ, वेलागो अट्टू जो है ये क्या है, फ्रेश वाटर शार्क या फिर कैट फिश है जो आपको जनरली स्वैम्प और मार्शेज में ज़्यादा देखने को मिलेगी। उसके अलावा और कुछ एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं, ठीक है। चलो एक लास्ट और है वाटर लॉग्ड वेटलैंड्स। अब वाटर लॉग्ड वेटलैंड्स क्या हुआ, ये कुछ नहीं है, व-, रेनफॉल वगैरह हुआ एक पर्टिकुलर एरिया में, बस पानी भर गया। बट ये एक कंडीशन है कि these are mostly perennial, है ना। जनरली क्या होगा कि पूरे साल भर तक पानी भरा रहेगा। हमने रिवर पूल इकोसिस्टम की बात की थी, हमने कहा था कि इट इज़ क्या है, वो सीजनल है कि वो कुछ ड्राई कंडीशन में रहेगी, अब फ्ल-, वापस से रेन हो गई तो वो भर जाएगा, हट जाएगा, है ना। But water log wetlands generally क्या होते हैं, ये पेरिनियल होते हैं ना, इनको, अ, चौर भी कह दिया जाता है बिहार वगैरह में, वहाँ थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलते हैं। उसके अलावा यहाँ पे वाटर ऐसे भरा हुआ है तो यहाँ पे आपको जनरली वीड्स, एक्वेटिक वीड्स भी देखने को मिलती है, स्पेशली वाटर हाइकेन, ठीक है। तो ये आपका जनरली वेटलैंड्स के बारे में था, ठीक है। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, इसके एग्जाम्पल इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्वैम्प और मार्शेज को आपको स्पेशली याद रखने हैं और थोड़ा सा हिल्सा के बारे में भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इनलैंड वाटर रिसोर्सेज आज का ये टॉपिक नहीं है, आज हम लोग ने स्पेशली डिस्कस किया किन चीज़ों के बारे में, वेटलैंड्स के बारे में, ठीक है, जो डिफरेंट टाइप के फ्लड प्लेन वेटलैंड्स, स्पेशली आज हमने बात की फ्लड प्लेन वेटलैंड, उसमें हमने डिस्कस किया है क्या, ऑक्सबो लेक्स के बारे में डिस्कस किया है, टेक्टोनिक डिप्रेशंस के बारे में डिप-, डिस्कस किया है, रिवर पूल इकोसिस्टम क्या होता है उसके बारे में डिस्कस किया है, ठीक है। उसके बाद हमने डिस्कस किया था स्वैम्प हो गया, मार्शेज हो गया और वाटर लॉग्ड, जो आपके क्या हो गए वाटर लॉग्ड वेटलैंड्स, ठीक है। तो ये आज हमने डिस्कस किया। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching, like and subscribe to the AgriMentors channel.